Good morning students, I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mohna. So student, आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ की मैथ chapter-14 smart charts. और इसका हमने जो फर्स्ट पार्ट था वो हम लोगों ने पढ़ लिया था और आप लोगों ने I hope उसके होमवर्क में जो आपको क्वेश्चन मिले थे वो आप लोगों ने कंप्लीट कर लिए होंगे। तो आज हम इसका सेकंड पार्ट कंप्लीट सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, यानी कि हम आज पूरा चैप्टर कवर कर लेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Preparing from, preparing for the class drama. अब क्लास ड्रामा कर रहे हैं, देखिए बच्चे, बच्चे कर रहे हैं। All children of a class are getting ready for a drama. Some children are acting, कुछ चिल्ड्रन उसमें एक्टिंग कर रहे हैं, कुछ क्या कर रहे हैं, collecting, collecting the dresses, dress collect कर रहे हैं। Some are bringing tables and chairs to make the set. अब कुछ क्या कर रहे हैं, टेबल लगा रहे हैं, चेयर लगा रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं, अपने क्लास, अपना सेट तैयार कर रहे हैं। ठीक है, अब ये है the drama chart. Number of children आप देख रहे होंगे इसमें ट्रायंगल जैसा बना रखा है ना, जैसे यहाँ पे लिखा है एक्टिंग, एक्टिंग में थ्री चार्ट बना रखे है और यहाँ लिख भी रखा है कि दिस शो थ्री चिल्ड्रन। अब जो एक ये ट्रायंगल है वो कितने बच्चों को शो कर रहा है, थ्री बच-, थ्री चिल्ड्रंस को। कितने को, थ्री। तो वन टू थ्री यानी कि थ्री हो गया, तो थ्री थ्री जा कितना होता है, नाइन। तो यानी कि ये नाइन बच्चों का को शो कर रहा है। ठीक है, इसी तरीके से कलेक्टिंग ड्रेसेस में टू ट्रायंगल बना रखे हैं, प्लेइंग म्यूजिक में फोर ट्रायंगल बना रखे हैं, यानी कि फोर थ्री जा ट्वेल्व बच्चे। ठीक है, और यहाँ पे मेकिंग, मेकिंग द सेट, जो सेट वो कर रहे हैं तो कितने हैं, टू, टू बना रखे हैं, यानी कि टू थ्री जा सिक्स। ठीक है, सिक्स बच्चों को क्या कर रहा है वो शो कर रहा है। How many children are acting in the drama, अभी बताया ना मैंने, जो ड्रामा में एक्टिंग कर रहे हैं वो कितने कितने बना रखे हैं, वन टू थ्री बना रखे हैं, यानी कि थ्री, एक ट्रायंगल थ्री को शो कर रहा है, थ्री चिल्ड्रंस को शो कर रहा है, तो थ्री ट्रायंगल कितना करेंगे, नाइन। तो नाइन चिल्ड्रंस जो हैं वो क्या कर रहे हैं, ड्रामा में एक्टिंग कर रहे हैं। ठीक है, बी वाला है which are more children making the sets और दूसरे एक्टिंग। अब आपको देखना है ज़्यादा किसमें है, चिल्ड्रन मेकिंग, मेकिंग चिल्ड्रन जो सेट वो कर रहे हैं, बना रहे हैं, उसमें कितने हैं, टू ट्रायंगल बना के ये ना टू, और दूसरे एक्टिंग, एक्टिंग में थ्री, तो क्या है, यानी कि यहाँ कितने हैं, टू थ्री जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि एक्टिंग में जो है वो ज़्यादा चिल्ड्रंस हैं। ठीक है, What is being done by most of the children अब मोस्ट चिल्ड्रन किसमें है? देखा है ना आपने, अभी आपको चार्ट दिखाया मैंने, उसमें देखा आपने तो मोस्ट चिल्ड्रन किसमें है? प्लेइंग म्यूज़िक में, क्योंकि उसमें फोर रेक्टेंगल बना रखे हैं, ठीक है? यानी कि ट्वेल्व चिल्ड्रन। अब डी वाला है how many children are collecting dresses dress collect कितने बच्चे कर रहे हैं? कितने चिल्ड्रन हैं जो dress dress collect dresses collecting कर रहे हैं? तो टू रेक्टेंगल बनाए, यानी कि टू थ्री जा सिक्स सिक्स चिल्ड्रन, ठीक है? इस तरीके से आप इसको करेंगे। हुज हेड is bigger अब किसका हेड बिगर है वो देखना है आपको। Cut long paper strips from waste paper आप वेस्ट पेपर के आपको स्ट्रिप्स इस तरीके से लॉन्ग पेपर की कट करनी है, जैसे इसमें दिखा रखा है। Give one strip to each of your friends now put the paper strips around your head and tear off the extra strip on a big sheet paste these paper strips along और along और लाइन अब आपको क्या करना है, इस तरीके से कट करना है और अपने फ्रेंड को लेके ये बोलना है, फ्रेंड को भी और अपने भी, यो अपने हेड में इस तरीके से वो मेजर करना है, ठीक है? इस तरीके से आप इसको करेंगे। तो some children had pasted their strips in made a chart like this. अब उन्होंने क्या किया, अब कुछ चिल्ड्रंस के नेम दिए हैं, जैसे ये स्ट्रिप है तो इसने इतना, इस मधु का क्या है, इतना बड़ा हेड है कि ताकि वो राउंड में जब उसने किया, चेक किया तो इतना वो है स्ट्रिप। इस तरीके से रोहित की ये है, रमेश की स्ट्रिप ये है, सादिक की ये है, समीना की ये है, ठीक है। Your chart should also like look like this. आपका भी चार्ट इस तरीके से बनेगा। Use a scale and find out from your chart. आपको भी इस तरीके से अपना चार्ट लेना है ना, वो लेना, स्केल लेनी है और पता करना है, ठीक है, इस तरीके से। अब आपको अपनी क्लास का बताना है, जैसे the length of the longest strip is, किसकी लॉन्गेस्ट थी, तो आप किसी का भी नाम लिख सकते हैं अपने उसमें जब आप चेक करेंगे। So has the bigger head, तो उसका बताना है, सेंटीमीटर बताना है, उसके बाद उसमें बताएँगे, ठीक है। पहले कितने सेंटीमीटर था उसका हेड एंड किसका था, उसके नेम लिखेंगे आप। The smallest strip, और स्मॉलेस्ट स्ट्रिप किसकी थी, मतलब सेंटीमीटर में लिखेंगे। It's belongs to किसके है, आप जिसका भी आपका फ्रेंड किसी का भी जिसका आएगा उसका लिखेंगे आप। Chapati charts, all children of school take part in different clubs. अब ये डिफरेंट डिफरेंट क्लब्स में वो कर रहे हैं, ठीक है, जैसे कोई गार्डन क्लब्स, कोई गेम्स क्लब, कोई ड्राइंग क्लब, इस तरीके से कर रहे हैं। The chapati charts show the number of children in different clubs. अब ये क्या कर रहे हैं, ये जो चपाती क्या होती है हमारी राउंड में होती है ना, इसलिए राउंड वाला चार्ट बनाना है, तो इसको क्या बोल रहे हैं, ये चपाती चार्ट बोल रहे हैं, ठीक है। इसमें आपको शो करना है, जैसे ये देख रहे होंगे आप, गेम्स क्लब हाफ़ है ना, देखो ये इस तरीके से हाफ़, और ये one fourth garden club, drawing club, इस तरीके से शो करा रखा है, ठीक है। अब वही चीज़ें यहाँ पर भी है। From the picture we can see that, अब आपको यही देखना है, half half the children in the class take part in the games club. जो हाफ है वो क्या कर रहे हैं, गेम्स क्लब में है। वन फोर्थ क्या है चिल्ड्रन, गार्डन गार्डन क्लब में है। The drawing club has one fourth one fourth children वो भी क्या है, ड्राइंग क्लब में है, क्लास के भी जो चिल्ड्रंस हैं, ठीक है। If there are two hundred student in the school, two hundred student हैं उन स्कूल में। Look at the above chapati chart and tell the number of members in each club. अब देखा ना आपने, the games club has dash members. अब कितने मेंबर्स हैं गेम्स क्लब में, तो आपको निकालना है। तो हमारा क्या है, two hundred, two hundred students है ना टोटल, और उसमें से चपाती चार्ट में क्या दिखा था, हाफ जो थे <clears throat> वो गेम्स क्लब में थे, तो टू हंड्रेड का हाफ कितना हुआ, वन हंड्रेड। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन हंड्रेड मेंबर्स, ठीक है, वन हंड्रेड मेंबर्स लिखेंगे आप। सेकेंड वाला है the garden club has dash member. अब गार्डन क्लब में कितने थे, वन फोर्थ ना, तो टू हंड्रेड का वन फोर्थ कितना होगा, फिफ्टी। तो आप यहाँ पे लिखेंगे फिफ्टी मेंबर्स। थर्ड है आपका there are dash member in the drawing club. अब ड्राइंग क्लब में भी कितने थे, वन फोर्थ ही थे ना उसमें भी, तो हम क्या करेंगे, टू हंड्रेड का वन फोर्थ कितना हुआ, यानी कि फिफ्टी मेंबर्स, फिफ्टी मेंबर्स भी ड्राइंग क्लब में थे। इस तरीके से करेंगे आप। Getting wet in the rain, who looks who likes to get wet in the rain, a child made the this chapati chart after asking his friend. अब आप यहाँ पे है कि किसे रेन में जो भीगना है वो पसंद है, किसे नहीं है, वही उन्होंने अपने फ्रेंड से पूछा और उसके बाद इसमें चपाती चार्ट में शो कर रखा है। अब यहाँ पे देखें, जिसको पानी में भीगना अच्छा लगता है और जिसको पानी में भीगना अच्छा नहीं लगता, तो इसका क्या है पूरा हाफ से भी ज़्यादा, थ्री फोर्थ क्या है लोगों को जो वो है चाइल्ड चिल्ड्रंस हैं उनको भीगना पसंद है, वन वन फोर्थ क्या है वो उस भीगना पसंद नहीं है। अब इसी के आपको see the chapati chart and tell, आप चपाती चार्ट को देख के आपको इसको बताना है। How many children like to get wet in the rain, rain में भीगना कोई अच्छा लगता है, अच्छा लगता है कितने लोगों को, कितने चाइल्ड चिल्ड्रंस को, थ्री फोर्थ, अभी बताया ना मैंने थ्री फोर्थ, ये पूरा इस तरीके से, ठीक है। सेकेंड वाला, how many children do not like to get wet in the rain. अब जिसको जिनको वो भीगना पसंद नहीं था, कितने थे वो, कितने चिल्ड्रंस थे, वन फोर्थ, ठीक है। इस तरीके से आप देख रहे होंगे ना, ये इस तरीके से हम इसको करेंगे तो ये हो गया, ये थ्री फोर्थ हो गया पूरा। तो कितना है? थ्री फोर्थ कितने लोग वो भीगना पसंद था। एंड वन फोर्थ जो था वो पसंद नहीं था जो चिल्ड्रन थे। ठीक है, इस तरीके से आप इसको करेंगे। एंड नेक्स्ट है हमारा if the number of children in the class is twenty eight then tell the number of children. अब ट्वेंटी एट चिल्ड्रंस हैं, ठीक है, क्लास में, तो आपको बताना है। फर्स्ट वाला है who like to get wet in the rain. अब इसमें आप क्या करेंगे, <coughs> कितने लोगों को पसंद था उसका three fourth, three by fourth लोगों को क्या था वो पसंद था। तो आप क्या करेंगे, twenty eight into three fourth इसको करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट होता है, सेवन थ्री जा, सॉरी आपने पहले ये करना है, फोर ट्वेंटी एट से कट करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवन, सेवन से थ्री, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, twenty one, twenty one childrens थे जिनको रेन में भीगना पसंद था, ठीक है। उसी तरीके से सेकंड वाला है who do not like to get wet in the rain. आप जिनको, जिनको पसंद नहीं था उसमें, तो आप क्या करेंगे, ट्वेंटी एट, तो उसमें क्या था वन बाई फोर था ना, जिनको पसंद नहीं था, तो क्या करेंगे आप, जब आप इसका निकालेंगे फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ठीक हो गया, सेवन वन जा सेवन आ जाता है। तो क्या होगा, सेवन जो बच्चे थे उनको, चिल्ड्रंस जो थे उनको पसंद नहीं था। इसी तरीके से नेक्स्ट है आपका टी, कॉफ़ी और milk. Some children were asked which of these they like it most, tea, coffee और मिल्क। अब कुछ चिल्ड्रंस दिए गए हैं जो जिसमें क्या है कि किसी को मिल्क पसंद है, किसी को कॉफ़ी पसंद है, किसी को टी पसंद है। अब देखना है हमें, दे ड्रिंक दे लाइक, अब यहाँ पे नेम लिखे हैं ना, milk, coffee, tea. Number of children, अब ट्वेंटी चिल्ड्रंस को मिल्क पसंद है, टेन को कॉफ़ी पसंद है एंड टेन को टी पसंद है। टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन, तो इसको जब हम ऐड करेंगे ट्वेंटी टेन टेन को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा forty, forty total forty childrens हैं, ठीक है। Find out from the table, आप टेबल को देख कर ही आपको बताना है। First childrens who like milk are one by two and one by four of the total children, अब आपको बताना है, ठीक है। तो ट्वेंटी का हाफ कितना होता है, टेन, यानी कि हाफ चिल्ड्रंस को क्या था, मिल्क पसंद था, तो क्या होगा वन बाई टू चिल्ड्रन, ठीक है। आप इसको को करेंगे, चिल्ड्रंस को मिल्क पसंद था। सेकेंड वाला children who like coffee are one by two and one by four of the total children, तो कितने लोगों को कॉफ़ी पसंद था, टेन, यानी कि ट्वेंटी का कितना है, हाफ है ना टेन, तो यानी कि वन बाई फोर चिल्ड्रंस को आप इसमें वन बाई फोर चिल्ड्रन लिखेंगे। So the liking the for tea, coffee और milk in a chapati chart. अब आपको भी एक चपाती चार्ट बनाना है, ठीक है, उसमें शो करना है टी, कॉफ़ी और मिल्क, ठीक है। इस तरीके से आप बनाएंगे, राउंड में बनाएंगे इसको, <clears throat> राउंड में बनाएंगे। एंड इसका क्या करेंगे, हाफ, हाफ चिल्ड्रंस को क्या था यहाँ पे मिल्क पसंद था, तो आप इसको यहाँ पे मिल्क लिखेंगे। एंड इसका वन फोर्थ था ना, वन फोर्थ क्या था, वन फोर्थ कॉफ़ी और वन फोर्थ टी। इस तरीके से आप इसको शो करेंगे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया। इसके बाद जो आपको इसका असाइनमेंट मिलेगा होमवर्क में, उसे आप करें, ठीक है। इस तरीके से आप करें। Thank you.